जैसे ही सेकेंड ईयर में मैं पढ़ रहा था और वो दिन था 29 सितंबर सन 2000 29 सितंबर सन 2000 20 साल की उम्र थी, दाढ़ी मुझ भी सही से नहीं आई थी।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म।
और आ गया मेरा दोस्त मुझे ये कहने, हर्ष चल, अमेरिका से कोई आया है जो जीवन बदल देगा।
अच्छा। हाँ।
अब मेरी टेंडेंसी ऐसी थी कि वो हमेशा खुश मिजाज और चीज़ों को ऐसे उत्साह के साथ देखना तो मैं चला गया।
हम्म। राइट। हम्म।
और चला गया तो बस वो उस दिन का जो सीन था और जो लाइफ में देख रहा था, लोग झूम रहे थे, डांस कर रहे थे, ब्राज़ील, ये मेरे नेचर को भाग गया।
हम्म। अच्छा, वंडरफुल।
मैंने कहा पैसा और डांस और खुशियां और अरे भाई ये क्या चीज़ है।
अच्छा। हाँ। हम्म।
तो 20 साल का आदमी लड़का जब बापू भोजनालय में खाना खाता है,
मतलब वो Direct Selling का आपका फर्स्ट एक्सपोजर था।
वो 29 सितंबर सन 2000 का, और वो जीवन में फिर फिर नया मोड़ आ गया लाइफ।
हम्म। मतलब आप जब सेकंड क्लास में थे, उसी में सेकंड ईयर में थे, उसी समय Direct Selling में आ गए आप।
सेकेंड ईयर में, हाँ, उसी समय डायरेक्ट से
वंडरफुल। और एक क्वेश्चन भी हमारे पास में आया है सर, एक लड़के ने पूछा है और इनका नाम है मौलिक चौथानी जी। ये पूछते हैं कि स्टूडेंट जो हैं वो Direct Selling में अगर काम कर रहे हैं, वो खुद स्टूडेंट हैं, काम कर रहे हैं, तो उसको क्या करना चाहिए? क्योंकि उसके सामने, स्टूडेंट के सामने अलग तरह के चैलेंजेस हैं, आपने उनको फेस किया होगा।
मैं अपने आप को ऐसे देखता था कि स्टूडेंट की पोजीशन में रहते हुए जब कोई व्यक्ति इस बिजनेस को देखता है ना, अपने आप को एनालिसिस जरूर करना चाहिए, क्योंकि वो वो टाइम होता है बापू भोजनालय में खाना खाना।
हम्म। अच्छा।
बापू भोजनालय आप समझते हैं, मतलब पिताजी के यहाँ निर्भर रहना और फिर फिर जाके बिजनेस करना, वो बहुत बड़ी कसौटी पे उतरने वाला चैलेंज होता है।
अच्छा, ओके। अच्छा। हम्म। हम्म।
अगर स्टूडेंट लाइफ में आप कर रहे हो इस बिजनेस को, तो फिर आपके माँ बाप की निगाहें आप पर है, आपके अड़ोस पड़ोस की निगाहें हैं, जो आपको इतने सालों से कह रहे थे ना बेटा पढ़ाई कर, बेटा पढ़ाई कर, अब उनकी निगाहें नहीं है, अब उनकी नज़रें बहुत तीखी आपके ऊपर है।
हम्म। राइट। हम्म। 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 हम्म।
मतलब पूरी दुनिया जो आपको एक लीक पे जाते हुए देख रही थी, उसी अवस्था में आप वो बातें करने लगते हैं जो उस उम्र में उन्होंने नहीं की।
हम्म। हम्म। हम्म, ट्रू।
तो अब वो उनको अटपटी सी लगती है। हो सकता है कुछ लोग जल्दी स्वीकार कर ले, वाह बेटा बड़ा सपने देख रहा है, लेकिन बहुत सारे लोग भारत में से नहीं होंगे जो जल्दी से इस बात को स्वीकार करेंगे।
हम्म। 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 हाँ, स्वीकार करें, मोटिवेट करें।
तो मान के चलिएगा स्टूडेंट अवस्था में अगर आप इस बिजनेस को कर रहे हैं तो डबल कसौटी है, तीन से चार गुना कसौटियों पे खरा उतरना होगा।
हम्म। हम्म।
उस टाइम आप क्या गुटके जर्दे तो नहीं खा रहे हैं, उस टाइम क्या आप दोस्तों के साथ तो नहीं घूम रहे, उस टाइम कहीं आप बच्चों के साथ मस्तियां तो नहीं कर रहे हैं, उस टाइम आप गंदी हरकतें तो नहीं कर रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
ये सारी चीज़ें आपके माँ बाप देखेंगे।
हम्म।
अगर उनका ट्रस्ट कम हो गया आपके ऊपर तो वो लोग आपको पीछे कर देंगे और आप ये बिजनेस नहीं कर पाएंगे।
राइट, राइट, राइट.
लेकिन मेरे को मेरे पिताजी ने क्यों हेल्प की, आपको कुछ ना कुछ ज़िंदगी में सबूत देना पड़ता है, आपको प्राइस पे करनी पड़ती है।
हम्म। Right, true. हम्म।
जो लड़का मैं 20 साल का था, 11 साल से जिस क्रिकेट के लिए मैं मैदान में रहता था, अपने प्राण लगा के खेलता था मैं, मतलब 45 से 50 डिग्री का टेम्परेचर में मैं मैच शुरू करता था दोपहर को 12 बजे जून में।
हम्म। हम्म राइट। अच्छा।
वही बॉलिंग करना, वही कीपिंग करना, वही सौ सौ रन बनाना, इतना पैशन के साथ उसने 29 सितंबर सन 2000 को गहने यूं रख दिए।
हम्म। अच्छा।
जिस दिन मैं मैदान छोड़ के आया उसके बाद मैदान अनाथ हो गए।
हम्म।
मेरे पिताजी ये नोट कर रहे थे, मेरे पिताजी ये देख रहे थे कि जो क्रिकेट नहीं छोड़ सकता था, अगर इस बिजनेस को करने के लिए Direct Selling इंडस्ट्री में आया और क्रिकेट छूट गया, वो 5 दिन तो उनको सदमे से बाहर आने में लगा।
अच्छा। हम्म। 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 हम्म हम्म ग्रेट।
मतलब क्रिकेट, आप भी ऐसी कोई प्राइस पे करना पड़ेगा जो इन्होंने सवाल किया है ना, आपको जीवन में कुछ तो आपके ऐसी पदचिन्ह और निशानियां छोड़नी पड़ेगी जो आपके आसपास वाले जिन पे आप निर्भर हैं वो ये कह सके बच्चे ने यार कुछ तो अच्छा डिसीजन लिया है।
हम्म हम्म। हाँ हाँ। हम्म। हम्म।
जब तक आप पदचिन्ह नहीं छोड़ते हैं ना, आप सोच रहे हैं कि स्टूडेंट भी बना रहा हूँ, पढ़ाई का नाम भी करे जाऊं, आवारागर्दी भी करे जाऊं, और फिर Direct Selling इंडस्ट्री को मौज मस्ती, क्योंकि दरअसल क्या आटा दाल तेल चावल का भाव पता नहीं होता है WhatsApp स्टूडेंट लाइफ में।
हम्म राइट। हाँ। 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 हम्म। हम्म। राइट ट्रू। हम्म।
उस टाइम जिम्मेदारियां नहीं होती। मैं जब स्टूडेंट हुआ करता था, मैंने जीवन में लाइट का स्विच ऑफ नहीं किया।
हम्म। हम्म राइट।
मुझे बहुत बाद में पता चला कि बिजली को बंद करना चाहिए। मुझे बहुत बाद में पता चला जीवन में कि पानी को यूं बहाना नहीं चाहिए।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म।
उसके बाद तो जीवन इतना सुधर गया। मैं आज चाहे मेरे घरों में पानी के मैं रिचार्ज करता हूँ 3 लाख लीटर तो मेरे घर पे हर साल में 3 लाख लीटर पानी जो मुझे बारिश से मिलता है उसको मैं रिचार्ज स्टोर करता हूँ,
अच्छा। हाँ, उसको रिचार्ज कर। हाँ, एक वीडियो में मैंने आपसे सुना वो।
और मैं एक बाल्टी से ज़्यादा पानी कभी यूज़ नहीं करता। ये मेरे जीवन का नियम है।
वंडरफुल सर, क्या बात है। मतलब ये देशभक्ति का एक अलग तरह का जज्बा है सर।
चाहे आज मेरे पास पानी की नदियाँ हों। ये बातें मतलब जब मैंने प्राइस पे की थी तो मेरे पिताजी की नज़रें थी, तो उनकी मेहनत डबल हो गई।
हम्म। हम्म। हम्म।
उनके पास जावा यजदी गाड़ी हुआ करती थी, वो दूध वाली।
हाँ, अच्छा।
उन्होंने मेरी हीरो पुक ले ली क्योंकि वो ये एवरेज अच्छी देती थी और मैं अपने जमीर पे था।
हम्म। हम्म।
अब मुझे श्रृंगार अच्छे नहीं लगते पापा जी।
हम्म अच्छा।
फेल हो गया तो मतलब ऐसे कैसे रख दिए थे।
हम्म हम्म।
और जैसे ही मैं Direct Selling Business में आया तो एक डिसिप्लिन देखा था मेरे पिताजी ने।
हम्म।
वो डिसिप्लिन देखते मेरे पिताजी के अंदर एक ऐसी करुणा आई, यार बच्चे को मुझे पैसा देना चाहिए, सपोर्ट करना चाहिए।
हम्म राइट। हम्म।
तो हम लोग मुंबई गए तो मेरे पिताजी मेरे साथ गए, लग गए।
हम्म हम्म अच्छा।
लेकिन वो कब लगे जब उनको ये लगा यार 11 साल से जिस क्रिकेट के लिए इसने पढ़ाई छोड़ दी, सारे काम इधर उधर कर दिए, ये बिजनेस अगर कर रहा है तो कुछ तो होगा।
हम्म। हम्म।
तो आपको जीवन में ये प्रश्न जिन्होंने पूछा है वो सारे स्टूडेंट जो स्टूडेंट की एज में Direct Selling Business में आ रहे हैं, ध्यान रखना ऐसे पदचिन्ह छोड़ने होंगे पीछे जो इस बात का सबूत देवें जिन पे आप डिपेंड हो, जो आप पे विश्वास कर सकें और आपके जीवन में आपके लिए कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूशन कर सकें, ये करना होगा।
हम्म। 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 वंडरफुल वंडरफुल।
और जब तक कुछ ना कुछ बीज मिटना पड़ता है सर, मिटे बिना बीज वृक्ष नहीं बनता।
हम्म ट्रू सर। हम्म।
स्टूडेंट लाइफ में आप जीवन के उस दोराहे पे खड़े होते हैं जहाँ पे कुछ लोग कहेंगे तू भटक गया, कुछ लोग कहेंगे यार इसी एज में अगर तूने जीवन में बड़े सपने देखना चालू कर दिया तो तुझे बहुत बड़ी एनर्जी मिलेगी।
हम्म। हम्म राइट। हम्म।
तो स्टूडेंट्स के लिए तो ये कहूँगा, क्योंकि मैंने वो दौर देखा है, मेरे को पता ही नहीं नौकरी कैसे होती है, मेरे को पता ही नहीं किसी के नीचे कैसे काम किया जाता है।
बहुत बड़े। हम्म। अच्छा वंडरफुल वंडरफुल।
तो मैं तो 20 साल की उम्र में माता पिता की विरासत से ही कमाते कमाते उन्होंने मुझे जीवन में Direct Selling Business में शुरू मैंने किया, लेकिन उन्होंने जब मुझे चार दिन बाद एग्जाम था तब किट के लिए मना नहीं किया।
हम्म। हम्म।
ऐसे माँ बाप भी सौभाग्य से मिलते हैं, सबको ऐसे नहीं मिलते हैं कि इतना सपोर्ट मिले, तो आपको कुछ तो प्राइस पे करनी होगी।
हम्म। इस चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन का बटन जरूर दबाइए ताकि हर नोटिफिकेशन आपके पास में मिलती रहे। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका।